om namah shivaya मित्रों, ये आने वाली 6 नवंबर को वैकुंठ चतुर्थी है। उस दिन भगवान शिव जी और भगवान विष्णु जी की पूजा की जाती है। आज मैं आपको उस दिन करने के कुछ उपाय बताऊंगी। अगर आपकी राशि mesh rashi है और अगर आप किसी का सहयोग चाहते हैं तो आपको क्या उपाय करना होगा। आपको सुबह उठकर पहले स्नान करके स्वस्थ कपड़े पहन लेने हैं और फिर आपको शिव भगवान के मंदिर जाना है। फिर आपको वहां जाकर शिवलिंग पर दूध अर्पित करना है और भगवान शिव को सफ़ेद पुष्प अर्पित करना है और साथ ही में आपको शिव जी के मंत्र का जाप करना है। 21 बार om namah shivaya का जाप करना है। फिर आपको भगवान शिव से अपनी खुशियों की कामना करनी है। अगर आप ऐसा करोगे तो भगवान शिव जल्दी से आपकी मनोकामना पूर्ण करेंगे। अगर आप व्यापार में प्रगति पाना चाहते हो तो आपको एक मिट्टी का बर्तन लेना है और उसमें उस उस बर्तन को गेहूं से पूरा भर देना है। फिर वो बर्तन ले जाकर आपको मंदिर में जाके या फिर कोई गरीब को दान कर देना है। इससे आपको व्यापार में सफलता प्राप्त होगी। अगर आप किसी भय से छुटकारा पाना चाहते हो और जीवन में नई ऊर्जा का संचय करना चाहते हो तो आपको पीपल के पेड़ के नीचे गाय के घी का दिया जलाना है और फिर वहां बैठकर आपको भगवान शिव जी को और भगवान विष्णु को याद करना है और उनसे प्रार्थना करनी है कि आपको शक्ति दे और आपको भय से छुटकारा दिलाए।